पिछले video main मैंने आपको बताया था कि पंजाब नेशनल बैंक के पर्सनल लोन की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, आपको कितने तक का लोन मिल सकता है, आपकी सैलरी कितनी होनी चाहिए, क्या इसका इंटरेस्ट रेट होगा, कितने दिन की ईएमआई होगी, तो ये सारी चीज़ मैंने पिछले video main बताया था। उसके बाद हमारे पास बहुत सारे कमेंट्स आने लगे कि आप मुझे ये बताइए कि personal loan lene ke liy क्या-क्या डॉक्यूमेंट देने होंगे। तो आज की इस video main मैं आपको बताऊंगा कि personal loan lene ke liy आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट देने होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि, अ, यहाँ पे गारंटर होना मैंडेटरी है और गारंटर जो होना चाहिए वो इनकम करने वाला होना चाहिए, चाहे वो जॉब कर रहे हो या फिर बिजनेस कर रहे हैं। अगर बिजनेस कर रहे हैं तो उनको आईटीआर देना होगा। और गारंटर जो होगा चाहे आपके फैमिली मेम्बर में से हो या कोई अदर हो, वो चलेगा, कोई इशू नहीं। यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेंगे, यहाँ पे दो passport size photo, PAN card, voter I card, driving licence. तो इनमें से कोई दो मैंडेटरी है, कोई दो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट देने होंगे आपको और आपके गारंटर को। Proof of date of birth में कोई आपको एक डॉक्यूमेंट देना होगा, चाहे वो आधार कार्ड हो या कोई भी हो, चलेगा। उसके बाद proof of resident, resident proof आपको और आपको आपको और आपके गारंटर को देना होगा। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपको और आपके गारंटर को। इनकम प्रूफ, इनकम प्रूफ में लास्ट तीन मंथ का सैलरी स्लिप और लास्ट सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट आपको और आपके गारंटर को देना होगा। अगर आपका गारंटर सैलरीड पर्सन नहीं है, वो बिजनेस कर रहे हैं, तो उनको लास्ट दो ईयर का आईटीआर देना होगा और उसके साथ साथ फॉर्म नंबर सोलह फिलअप करना होगा आपको और आपके गारंटर को। अगला जो आपको डॉक्यूमेंट देने होंगे, एम्प्लॉय आइडेंटिटी कार्ड आपको और आपके गारंटर को। अगर आपका गारंटर बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस लाइसेंस के कुछ डॉक्यूमेंट उनको देने होंगे। तो ये सारे डॉक्यूमेंट अगर आप सबमिट कर देते हैं, अगर आप लगा देते हैं, तो बहुत ही आसानी से आपको Punjab National Bank personal loan provide कर देंगे। तो I hope कि यह video आपको पसंद आया होगा। अगर आपको video पसंद आए तो लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट video main, तो बने रहें।